जालोन के उरही में रविवार को जिले में पहली बार पहुंच रहे ग्रह मंत्री अमिच्षा उरही की धर्ती से विरोधियों पर भी निशाना साह देंगे। जनसभा में करीब एक लाग लोगों के पहुंचने का दावा बीजेपी नेता कर रहे हैं। वर्तमान में जालोन के तीन विधानसभा सीटों पर बीजेपी का कबजा है। तक उत्तप्रदेश के कई दौरे कर चुके हैं और अब भी उनके कई दौरे प्रस्तावित हैं जो आने वाले दिनों में होंगे। तो जालोन के दौरे पर आज ग्रहम मंत्री अमिच्शा रहने वाले हैं। पूरी तरह से अक्टिव वोड में नज़र आ रही है और जिले में पहली बार हमिच्शा पहुंचेंगे। तो चलिए बागे बढ़ते हुए सीधे आपको ले चलते हैं। हमारे साथ हमारे खास महमान जुड़ेंगे जो देवरिया विधानसवा की पतर देवा सीट से टिकेट के दाविदार हैं। समाजवादी पार्टी से तालूक रखते हैं। परवेज आलम उनका नाम है। परवेज आलम बहुत-बहुत स्वागत है आपका न्यूज वर्ल इंडिया पर। परवेज आलम जी टिकेट के दाविदार हैं आप और अगर टिकेट आपको मिल जाता है सबसे पहरा काम आप विधानसवा के लिए अपनी विधानसवा के लिए क्या करेंगे वहां की जनता के लिए। कि मुझे उमिद्वार क्लाती है जैसा कि मुझे फर्सा है अपने राष्टी नेतूत पेता है तो शदे पहले मेरी प्रात्मिक्ता होई इस इलाके को इस इस दिरांसबा का चौनुक्षी पिकास कितरिक्ष्ट होए रच्छ होगा साथी साथ जो नौजवान है जो बेरोजगार है उनको रोजगार उंक्ति कराना वो इस इलाके में वोची ऐसी मूल्भूत समस्या है बिल्कुल परवेज आलम जी और इस बार हम विदानसवा चुनाव में देख रहे हैं कि तमाम पार्टियां इस बार महिलाओं पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है आप महिलाओं के लिए वो कौन सा काम करेंगे जो अब तक पतर देवा विदानसवा में नहीं हुआ है हमारी पार्टी में से महिलाओं के साथ खड़ी है हमारी सरकार्टी को महिलाओं के समाज वादी फेंस दिया ता उसमें महिलाएं सामिल जी और हम लोगे हमारी सरकार्टी के हमने करने अब ज़िया धंग लिए अस्ताफ और उसके बहुते गरीपटी उसकार्टी ने आठीक मदद हमारी पार्टी ने करने का काम किया था और हम जैसा कि इस बात परिवस्त की रहर चल लई है कि उत्ताफ पुदेश में भार्टी जंता पार्टी का सफायरा होने जा रहा है हम लोगे नेता अदरी अकलेश यादो जी तो हजार बारिश के मुस्यमंत्री बनने जा रहा है और समाजवादी पार्टी की सरकार बनने के बात जाहें महिला हो नौजवान हो बेरुज़गार हो पुदान हो सब के हिसों के लिए समाजवादी पार्टी करने की बिलकुल परवेज आलम जी एक सवाल और यहां पर है कि देखे बीज़पी विकास कार्रे बहुत जादा कर रही है उत्तरप्रदेश में लेकिन समाजवादी पार्टी की अगर 2022 में सरकार बनती है तो पहला काम कौन सा होगा समाजवादी पार्टी की तरव से जो अब तक बीज़पी नहीं कर पाई है अब देखे हमारा मेंनुखेसो आना प्रक्की है और समाजवादी पार्टी की पतनीयोकरणी में कोई अंतर नहीं है जो करते हैं समाजवादी पार्टी समाजवादी दोग तहते हैं और करते हैं भारती जनता पार्टी के कथनी उकरती में अंतर है पर्वेज आलम जी उम्मीद हम यही करेंगे कि आपको समाजवादी पार्टी के तरफ से पतर देवा विदान सवा से टिकेट मिले और आप बहारी वोटों के साथ जीत हासिल करें और जो भी आप अभी यहाँ पर काम गिना रहे हैं वहाँ की जनता को एक के बाद एक ही काम दे क्योंकि बहुत सारे इलाके कही न कही पर्वेज आलम जी अभी भी नजर आते हैं कि जो पिछड़े इलाके होते हैं जो है वो देवरिय विधान सभा में तमाम इलाके हो तो वहाँ का किस तरह से विकास किया जाएगा जी बिल्कुल बिल्कुल इस चेतर पे हमारे पिता रहे स्वर्गी इसकी साकित की आपको मंतिर उनकी कर्म भूमी ये चेतर रहा है और जब विधान को मंतिर पर रहे हैं चेतर का चौमुक्य जिकास उन्होंने किया है और उनको आदस माम करके उनके परविशिनों पर चलते हुए इस चेतर की का हमें चौमुक्य जिकास करूगा और जलता की लराई लगते हुए इस चुड़ाव को जी चलिए ठीक है परवेश आलम जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया नियूस फॉल इंग्या के साथ जुड़ने के लिए और हमें समय देने के लिए तो देवरिया विधान सभा की पथर देवा सीट से माई साथ परवेश आलम जुड़े हुए थे जो समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी हैं टिकेट के दावेदार हैं लेकिन देखने वाली बात है कि पार्टी अगर उन्हें टिकेट देती है तो कितना जीत वो हासिल कर पाते हैं और जो भी अभी तमाम बातें उनकी तरफ से कही गई है कितनी बातों पर वो अमल रख करते हैं और जन्ता के लिए क्या कुछ करते हैं